learning licence apply तो कर दिया है, लेकिन उसके टेस्ट में आप हो गए हैं फेल। काफी सारे वीडियोस में आपको बता दिया गया लर्निंग लाइसेंस बनाना कैसे है, लेकिन अभी तक आपको ये नहीं बताया है कि लर्निंग लाइसेंस अगर आप फेल हो जाते हैं टेस्ट में तो कैसे आपको आगे क्या प्रोसेस करना है, कैसे आप उसका रिटेस्ट दे सकते हैं, क्या आगे का प्रोसेस है, कुछ भी आपको नहीं पता है। बट don't worry, आज के इस वीडियो में मैं आपको अपने चैनल के माध्यम से ये बताऊंगा कैसे अगर अपना लर्निंग लाइसेंस का टेस्ट आप फेल हो जाते हैं तो आगे आप कैसे उसका रिटेस्ट दे सकते हैं, कैसे आपको उसकी फीस पेमेंट करना है, क्या आगे का प्रोसेस है और किस तरह से आपको ऑनलाइन टेस्ट देना है, साथ में आप टेस्ट कैसे पास कर सकते हैं, सब कुछ मैं आपको बताने वाला हूं। तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा, सारा चीजें आपको जो भी आपके मन में डाउट्स होंगे सब कुछ यहाँ पर आपको क्लियर हो जाएगा। और अगर आपका टेस्ट फेल आप हो चुके हैं तो काफी आसानी से उसको आप पास कर जाएंगे इस वीडियो को देखने के बाद। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
सो गाइस, लर्निंग लाइसेंस का ऑनलाइन टेस्ट फेल हो जाने के बाद उसका आगे का प्रोसेस करने के लिए आपको वापस इसकी वेबसाइट पर आ जाना है, sarathi dot parivahan dot G O V dot in, और यहीं से आपको अपने आगे का प्रोसेस करना है। कैसे आप रिटेस्ट के लिए अप्लाई करेंगे, कैसे आपको दोबारा टेस्ट देना है, पासवर्ड आपके पास कब आएगा, कब आप टेस्ट दे सकते हैं, सब कुछ मैं आपको बताऊंगा। तो इसके लिए आपको दो चीजों का ध्यान रखना है। पहली, आपको वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, अदरवाइज एक भी पॉइंट अगर आपने मिस कर दिया तो आप रिटेस्ट के लिए अप्लाई नहीं कर पाएंगे। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज ये है कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि ऐसे इंफॉर्मेटिव वीडियोस मैं अपने चैनल पर लेकर आता रहता हूं, तो आप सभी तक अच्छे अच्छे और इंफॉर्मेटिव वीडियोस पहुंच सकें। अब यहाँ पर हम बात करते हैं, यहाँ पर देखिए सबसे पहला ऑप्शन आपको मिलेगा अप्लाई फॉर लर्निंग लाइसेंस। तो यहाँ से आप अपने लर्निंग लाइसेंस के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपको नहीं पता है कैसे आपको लर्निंग लाइसेंस के लिए अप्लाई करना है, 2023 में आप कैसे अपना एक नया लर्निंग लाइसेंस बना सकते हैं, तो उस पर मैंने ऑलरेडी वीडियो अभी बना दिया है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाकर चेक कर सकते हैं। साथ ही साथ उसका जो लिंक है आपको आई बटन में मिल जाएगा। प्लस यहाँ पर मैंने आपको ये भी बताया है कैसे आप लर्निंग के बाद ड्राइविंग लाइसेंस के लिए अप्लाई कर सकते हैं, उसका भी वीडियो का जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, तो जाकर आप चेक कर सकते हैं। अब यहाँ पर हम बात करते हैं अगर आप टेस्ट फेल हो गए लर्निंग लाइसेंस का तो कैसे आपको रिटेस्ट के लिए अप्लाई करना है और आगे का क्या प्रोसेस आपको करना है। तो देखिए यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाता है होम पेज पर फी पेमेंट का, तो यहीं से आपको रिटेस्ट के लिए अप्लाई करना है। अब यहाँ पर आप क्लिक कर देंगे तो इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का पेज आएगा। अब यहीं से आपको अपने रिटेस्ट की फीस पे करना है। अब यहाँ पर काफी सारे लोग एक गलती करते हैं, जिसके बाद मुझे काफी सारे कमेंट्स भी आते हैं कि सर यहाँ पर जो हमारा फीस है वो ऑलरेडी पेड दिखा रहा है, जबकि उन्होंने फीस तो अभी रिटेस्ट का पे नहीं किया है। तो यहाँ पर वो क्या गलती करते हैं, वो गलती आपको नहीं करना है। तो यहाँ पर आप बिल्कुल ध्यान से इस चीज को समझिएगा। देखिए यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाता है ऊपर ई पेमेंट का, इस पर आप क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने काफी सारे ऑप्शन हैं, application fee, additional fee, retest fee, verify pay status और प्रिंट रिसिप्ट। तो यहाँ पर आपको किस ऑप्शन पर क्लिक करना है, यहाँ पर देखिए तीसरा ऑप्शन आपको मिल जाता है रीटेस्ट फी।
तो यहीं से आपको रिटेस्ट के लिए अप्लाई करना है। कई लोग क्या करते हैं, एप्लीकेशन फी में क्लिक कर देते हैं और वहां पर अपना एप्लीकेशन नंबर डिटेल्स डालते हैं, जिसके बाद उनका जो फीस ऑलरेडी पेड दिखाता है। तो ये आपको गलती नहीं करना है। सिंपली यहाँ पर आपको रिटेस्ट फी का जो ऑप्शन दिख रहा है उस ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है और जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पर देखिए आपको ऊपर हेडिंग में दिया हुआ है रीटेस्ट फीस, इसका मतलब है हम यहाँ पर रीटेस्ट के लिए अप्लाई करने वाले हैं। अब आपको क्या करना है, आपको जो एप्लीकेशन नंबर रिसीव हुआ है लर्निंग लाइसेंस का, वो एप्लीकेशन नंबर सिंपली यहाँ पर आपको डालना है, अपना डेट ऑफ बर्थ डालना है और उसके बाद click here to calculate fee का जो ऑप्शन दिख रहा है इस पर आपको क्लिक करना है। तो ठीक है, यहाँ पर हमने एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ डाल दिया है। अब हम जैसे यहाँ पर देखिए कैलकुलेट फीस पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने इस तरह से यहाँ पर देखिए इन्फॉर्मेशन ओपन होकर आ चुकी है। एप्लीकेंट नाम आ रहा है, स्टेट आ रहा है, आरटीओ आ रहा है और आपका जो अमाउंट आपने पे किया है लर्निंग लाइसेंस के लिए वो भी यहाँ पर डिस्प्ले कर रहा है। लेकिन यहाँ पर आप देखिए नीचे आपको अलग से एक ऑप्शन दिया गया पेमेंट के लिए, total amount to be paid का एक ऑप्शन आपको दिख रहा है इक्यासी रुपए छियासी पैसे। ये मैं एमपी स्टेट की बात कर रहा हूँ, हो सकता है कि आपके स्टेट में रिटेस्ट की जो फीस है वो थोड़ा सा कम या फिर ज्यादा हो सकती है, बट लगभग इतनी फीस आपकी यहाँ पर कटने वाली है। अब आपको इसका पेमेंट आपको करना होगा, ये रिटेस्ट की पेमेंट है। जैसे इसका आप पेमेंट करेंगे तो आप रिटेस्ट के लिए अप्लाई कर देंगे और आप दोबारा से इसका टेस्ट आप दे सकते हैं। पेमेंट करने के लिए आपको क्या करना है, नीचे यहाँ पर देखिए बैंक गेटवे और ट्रेजरी का ऑप्शन दिया गया है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर एस बी I E पे सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको एक कैप्चा कोड दिखाया जा रहा है, ये कैप्चा कोड यहाँ पर आपको एंटर करना है। उसके बाद नीचे आपको ऑप्शन मिल जाएगा पे नाउ का, तो इस ऑप्शन पर आप क्लिक कर देंगे। अब इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने दोबारा से यहाँ पर आपकी जो पेमेंट है वो डिस्प्ले की जा रही है, टर्म्स एंड कंडीशन डिस्प्ले की जा रही है। यहाँ पर नीचे आपको चेक बॉक्स पर टिक करना है, प्रोसीड फॉर पेमेंट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको ये रिडायरेक्ट कर देगा पेमेंट पेज पर, जहां से इसका आप पेमेंट कंप्लीट कर सकते हैं। कुछ इस तरह से यहाँ पर देखिए आपके सामने सारे ऑप्शन आ जाएंगे, debit card, credit card, internet banking, Bhim UPI और वॉलेट। किसी भी माध्यम से आप इसका पेमेंट कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर अगर आप इंटरनेट बैंकिंग से इसका पेमेंट कर रहे हैं तो आप इंटरनेट बैंकिंग में क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए आपके सामने एसबीआई का ऑप्शन आ रहा है, लेकिन यहाँ पर आपके सामने और भी ऑप्शन है, ऑल बैंक्स का जो ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पर आपको सभी बैंक की लिस्ट देखने को मिल जाएगी। फिलहाल यहाँ पर इसका जो पेमेंट है हम एसबीआई से करने वाले हैं, तो यहाँ पर हमने एसबीआई सेलेक्ट किया है। उसके बाद पे नाउ पर आप क्लिक करेंगे, जिसके बाद ये आपको रिडायरेक्ट कर देगा एसबीआई की इंटरनेट बैंकिंग लॉगिन पेज पर। अब यहाँ पर आपको अपना आईडी पासवर्ड डालकर इसका जो पेमेंट है वो कंप्लीट कर लेना है। पेमेंट का ये जो प्रोसेस है मैं इसको कट कर दे रहा हूँ, जिससे वीडियो ज्यादा लंबा ना हो। तो अपना जो पेमेंट है आप जिस भी माध्यम से कर रहे हैं उस माध्यम से आपको इसका जो पेमेंट है वो कंप्लीट कर लेना है। पेमेंट कंप्लीट हो जाने के बाद आपके सामने इस तरह से सक्सेसफुल का मैसेज आएगा। अब आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पर आपको बैक या फिर रिफ्रेश नहीं करना है। लगभग दस, दस सेकंड बाद ये आपको ऑटोमेटिक वहां पर रिडायरेक्ट कर देगा, तो आपको थोड़ा सा वेट करना है, अदरवाइज आपका जो पेमेंट है वो कट भी जाएगा और इसका जो पेमेंट है सक्सेसफुल नहीं होगा। अब जैसे ही आपका जो पेमेंट है सक्सेसफुल हो जाएगा तो आपके सामने कुछ इस तरह का पेज आएगा। यहाँ पर देखिए आपको नीचे दिया गया कंप्लीटेड सक्सेसफुली और यहाँ पर आपका पेमेंट डिस्प्ले कर रहा है। अब देखिए जैसे इसका पेमेंट कंप्लीट हो जाएगा तो आपको वापस से होम पेज पर आ जाना है। अब इसका टेस्ट आप कैसे दे सकते हैं मैं आपको बता देता हूँ। अब यहाँ पर देखिए होम पेज पर आपको आएंगे जैसे ही आप, तो सबसे लास्ट में आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा ऑनलाइन LL test, इस ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है।
इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको अपना एप्लीकेशन नंबर, अपना डेट ऑफ बर्थ और पासवर्ड आपको डाल देना है। अब एक इंपॉर्टेंट बात मैं आपको ये बता दूं कि इसका जो पासवर्ड है वो आपको तुरंत नहीं आता है, लगभग 24 से 48 घंटे बाद एक नया पासवर्ड आपके पास आएगा। आपने जो लर्निंग लाइसेंस का पहली बार टेस्ट दिया था उसका जो पासवर्ड है वो यहाँ पर काम नहीं करेगा। आपके पास एक नया पासवर्ड रिसीव होगा आपको। जैसे इसका आप पेमेंट कर देंगे तो हो सकता है 24 घंटे बाद या फिर 48 घंटे बाद एक नया पासवर्ड आपको मैसेज में रिसीव हो जाएगा। उस पासवर्ड से यहाँ पर आपको लॉगिन करना है। इनकेस अगर आपके पास पासवर्ड नहीं आता है तो आप देखिए जैसे अपना एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर आप डालेंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा रिसेंड पासवर्ड का। तो यहाँ पर आप रिसेंड पासवर्ड करके ट्राई कर सकते हैं। आप पहले 24 से 48 घंटे वेट करिए, फिर भी अगर पासवर्ड नहीं आता है तब आपको यहाँ पर रिसेंड पासवर्ड पर क्लिक करना है। उसके बाद जैसे ही आपके पास पासवर्ड आ जाएगा तो सिंपली यहाँ पर application number, date of birth और अपना पासवर्ड डालकर आप प्रोसीड के बटन पर क्लिक करेंगे, जिसके बाद आपका जो टेस्ट का प्रोसेस है वो स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पर आने के बाद सबसे पहले आपको अपनी लैंग्वेज सेलेक्ट करना है, किस लैंग्वेज में आप टेस्ट देना चाहते हैं। उसके बाद आप नीचे जाएंगे तो यहाँ पर आपको दो चेकबॉक्स दिख रहे हैं, दोनों में आपको टिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर कंटिन्यू के बटन पर आपको क्लिक करना है, जिसके बाद आपका जो टेस्ट है यहाँ पर स्टार्ट हो जाएगा। अब टेस्ट का प्रोसेस आपको पता ही है, कुछ इस तरह का आपके पास टेस्ट होगा आपका, और इसमें आपको 30 सेकंड का समय मिलता है। 20 क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, 12 आपको सही आंसर देना है। जैसे ही आप 12 आंसर सही दे देंगे तो आपका जो टेस्ट यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा। हर क्वेश्चन के लिए आपको 30 सेकंड का टाइम दिया जाएगा और राइट हैंड साइड आपका जो स्कोर है वो बढ़ता जाएगा। जैसे ही आपका स्कोर 12 हो जाएगा तो आपका जो टेस्ट है वो कंप्लीट हो जाएगा। और जैसे इसका टेस्ट आप पास कर जाएंगे तो इस तरह से आपके सामने स्टेटस आ जाएगा, जहां पर आप देख सकते हैं आपका जो स्टेटस है पास में टिक है। अगर आप फेल हो जाएंगे तो यहाँ पर आपका फेल में टिक होगा, और अगर आप फेल होंगे तो दोबारा से आपको रिटेस्ट के लिए अप्लाई करना होगा। तो आप कोशिश कीजिए कि आप बार बार यहाँ पर फेल ना हो, आप पहले इसकी तैयारी कर लें। इसका जो रोड सेफ्टी ट्यूटोरियल है उसको आप पहले वॉच कर लें, और इसमें आपको कुछ सैंपल क्वेश्चन भी मिल जाएंगे, किस तरह के क्वेश्चन यहाँ पर पूछे जाते हैं, तो आप उसको पढ़ के भी इसकी तैयारी कर सकते हैं। तो फिलहाल दोस्तों जैसे आप इसका टेस्ट पास कर जाएंगे, पास करने के तुरंत बाद देखिए आपके सामने एक ऑप्शन आ जाता है click here to print learner licence. इस पर क्लिक करके अपना लर्निंग लाइसेंस आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है, जिसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर, रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। वो ओटीपी यहाँ पर डालकर सबमिट आप जैसे ओटीपी करेंगे तो आपका जो लर्निंग लाइसेंस है वो डाउनलोड हो जाएगा।
सो गाइस, मैंने आपको इस वीडियो में ये तो बता दिया है कि आखिर टेस्ट फेल होने के बाद आपको करना क्या है। अब आपके ऊपर है कि आप टेस्ट पास कैसे करते हैं। आप इसकी तैयारी पहले कर लें, उसके बाद ही आप टेस्ट दें। और अगर आप देखना चाहते हैं कैसे इसकी आपको प्रिपरेशन करना है, कहाँ से आपको इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिलेंगे, तो मैंने पहले भी बोला है, आप मुझे कमेंट करके बताइए। मैं इसके टेस्ट में जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपसे पूछे जाने वाले हैं ना, सब कुछ मैं आपको बताऊंगा। आप उसको पढ़ने के बाद काफी आसानी से इस टेस्ट को पास कर पाएंगे। तो कमेंट करके मुझे बताइएगा, और वीडियो कैसा लगा ये भी कमेंट करके बताइएगा। वीडियो अगर पसंद आया, आपका काम हो गया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आ रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। ऑफकोर्स अगर आगे भी ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखना चाहते हैं तो। फिलहाल दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। मैं अंकुर चलता हूं, आपसे फिर मुलाकात होगी ऐसे किसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। Thanks for watching this video.